Bismillahirrahmanirrahim. This is Amna and today we will discuss about do you forget things after cramming them? Definitely yes, क्योंकि ये एक बहुत कॉमन इशू है और सभी इसको फेस करते हैं। I also counter the same issue when I was studying. ये वो चीज़ है कि फ़र्ज़ करें कि आपने अभी याद किया है और दो तीन घंटे बाद आपको ऐसा लगेगा कि सब कुछ मिक्स हो गया है, कुछ चीज़ें भूल गई हैं और एग्ज़ाम से पहले भी आपको ऐसा ही लगता है। तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि हम इस चीज़ को किस तरह टैकल कर सकते हैं, रादर देन दिस कि आप ये समझें कि मैं तो शायद नालायक हूँ इसलिए मेरे साथ ही सिर्फ ये मसला है कि मैं चीज़ याद करती हूँ उसके बाद भूल जाती हूँ और मिक्स हो जाती है चीज़ सब कुछ। तो ऐसा नहीं है, टोटली कॉमन इशू है और नॉर्मल चीज़ है ये, इसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, सबसे पहले आज हम लोग डिस्कस करेंगे रीज़न्स क्या हैं, क्यों ऐसा होता है। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है जी, let me highlight, lack of understanding. हम लोग जब भी कोई नई चीज़ याद करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हम लोग अंडरस्टैंड करने की बजाय इसको क्रैम करना शुरू कर देते हैं, मतलब कि रट्टा लगाना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए मैं तो हमेशा रट्टे के ख़िलाफ़ हूँ। हमेशा कोशिश करें कि समझ कर और फिर पढ़ें उसको, ठीक है। तो जब आप रट्टा लगाते हैं ना तो आपके दिमाग में ना कनेक्शन नहीं बनता, ये अपने ज़हन में रख लेना। मैं इसको फिर से रिपीट करती हूँ, जब आप किसी टॉपिक का या कोई किसी भी मटेरियल का रट्टा लगाते हैं, क्रैम करते हैं उसको, तो आपके ब्रेन में कनेक्शंस नहीं बनते हैं। जब आप अंडरस्टैंड करते हैं, so understanding helps in forming connections in your brain, which makes the information easier to recall later. Understand करके पढ़ेंगे तो बाद में जब उसको रिकॉल करेंगे, रिवाइज़ करेंगे, तो रिवाइज़ करने में भी आसानी होगी। नहीं तो याद तो आप कर लेंगे रट्टा लगा कर, लेकिन जब दोबारा से आपने उसको रिवीजन करनी होगी तो आपको मौत नज़र आ रही होगी। आप कहेंगे यार रिवीजन करना भी अजाब है, बिल्कुल ऐसा है जैसे हम लोग कुछ याद कर रहे हैं। क्लियर? दूसरा क्या होता है, इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस क्या होता है कि देखें, जब आप कोई नई चीज़ याद करते हैं ना तो ऑलरेडी जो चीज़ें आपके दिमाग में पड़ी होती हैं, फ़र्ज़ करें कि कल आपने इकोनॉमी के टॉपिक पे आ, कुछ याद किया, ठीक है, आज आपके पास मटेरियल है इन्फ्लेशन पर, तो इससे क्या होगा, इंटरफेरेंस होना शुरू हो जाती है, इसलिए भी हम चीज़ें भूल जाते हैं। नई चीज़ें इंटरफेयर होती हैं ओल्ड इंफॉर्मेशन के साथ, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि जो नई चीज़ें जब हमारे दिमाग में जाती हैं तो ऐसा लगता है कि भाई जो पुराने वाली हैं वो भी डिस्टर्ब हो गई हैं और जो नई वाली हैं वो हर चीज़ मिक्स हो गई है। तो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न होती है कि जब हम कोई नई चीज़ सीखते हैं कि वो पुरानी चीज़ों के साथ क्या होती हैं, इंटरफेरेंस उनकी होती है, दैट्स वाई हमें इतना फील होता है। तीसरा पॉइंट है शॉर्ट टर्म मेमोरी ओवरलोड। इसमें क्या होता है जब हम क्रैमिंग करते हैं ना, that floods your short term memory. मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि हमारी दो तरह की मेमोरीज होती हैं, एक होती है शॉर्ट टर्म मेमोरी और एक होती है हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी। तो क्रैमिंग जब करते हैं ना तो उस वक्त हमारी कौन सी मेमोरी बन रही होती है, शॉर्ट टर्म मेमोरी बन रही होती है with a lot of information in a short period. ठीक है, क्योंकि हम लोग थोड़े टाइम में बहुत सी इन्फॉर्मेशन अपने दिमाग में लेकर जा रहे होते हैं तो वो सारी हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी में सेव हो रही होती हैं। अब ये जो मेमोरी होती है ना, जो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है आपके दिमाग की, इसमें जो इन्फॉर्मेशंस होती हैं वो परमानेंटली नहीं रहती हैं क्योंकि आपने वो क्रैम की होती हैं। तो अगर आप चीज़ें अंडरस्टैंड करके पढ़ेंगे तो वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाकर सेव होंगी। ये भी वजह होती है कि आप चीज़ें भूलना शुरू हो जाते हैं। वजूहात पता चल गई। अब आते हैं स्ट्रेटजीज़ की तरफ कि आप क्या-क्या कर सकते हैं कि आप इन चीज़ों से जान छुड़वाएं। ओके, ये है जी strategies. Strategies to help retain information more effectively. सबसे पहली स्ट्रेटजी क्या है जी? सबसे पहली है जी अंडरस्टैंड, डोंट जस्ट मेमोराइज। आपने चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है, सिर्फ उसको रट्टा नहीं लगाना, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि, अ, फिर रिकॉल करने में आसानी हो जाएगी। दूसरा है जी एक्टिव रिकॉल। एक्टिव रिकॉल क्या होता है? इसमें ना आपने कुछ ट्रिक्स यूज़ करनी है। मतलब फ़र्ज़ करें कि अगर आप कोई टॉपिक यूज़ कर रहे हैं तो टॉपिक आप इस तरह से डिज़ाइन करें, अपने लिए इंटरेस्टिंग बनाएं कि आप फ्लैश कार्ड्स यूज़ कर लें। आपने एक पेज पे सारा का सारा फ़र्ज़ करें लिखा है, इकोनॉमी के बारे में लिखा है, ठीक है, तो आप उसके साथ कुछ फ्लैश कार्ड्स अटैच कर दें तो आपके, ताकि आपको पता हो कि अच्छा इस वाले रेड वाले फ्लैश कार्ड पे ये वाला फैक्ट फिगर लिखा हुआ है, ऑरेंज वाले फ्लैश कार्ड पे ये वाला फैक्ट फिगर लिखा हुआ है। तो इससे आप समझो कि ये एक ये जो फ्लैश कार्ड्स है ना, ये फिजिकल कार्ड्स या इसको आप डिजिटल टूल्स भी कह सकते हो, ये डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे चीज़ों को बहुत देर से याद रखने में। फ़र्ज़ करो एग्जाम में आप बैठे हुए इकोनॉमी से रेलिवेंट लिख रहे हो तो फ़ौरन आपके जहन में आएगा यार वो जो ऑरेंज कलर के फ्लैश कार्ड पे लिखा हुआ था ना, वो ये वो वाला है। मतलब इस तरह से आप अपने जहन में चीज़ों को ज़्यादा बेहतर तरीके से बिठा सकते हैं। दूसरा, एक्टिव रिकॉल में क्या काम आपने करना है कि आपने प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस टेस्ट, मतलब कि जो भी आपने याद किया कोशिश करें कि उसका टेस्ट दे दें किसी को, ठीक है। अ, कैसे, इसलिए तो ज़रूरी होता है कि अगर आप पूरा साल पढ़ रहे हैं, CSS की तैयारी कर रहे हैं, तो एंड वाले तीन महीने एवेल्यूएशन के लाजमी होने चाहिए। तीसरा काम क्या होता है कि राइट समरीज़। फ़र्ज़ करें कि आपने पाकिस्तान और ईरान के रिलेशन के बारे में आज याद किया है तो आपने कोई 45 मिनट्स में याद किया है। ऐसा करें कि एंड वाले जो पंद्रह मिनट होंगे ना, एंड वाले पंद्रह मिनट घंटे के, उसको उसमें आप कहना कि भाई मैंने पंद्रह मिनट में लिखना है जो भी मैंने याद करना है फोर्टी फाइव मिनट्स में। उससे यकीन मानिए, यकीन मानिए मैं भी काम करती रही थी, इतना फ़ायदा होता है, इतना फ़ायदा कि आप कोई महीने बाद भी जाकर वो टॉपिक खोलेंगे ना तो आपको बहुत सी चीज़ें जो उनसे ना वो याद होती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप मैंने आपको बताई है। देन उसके बाद स्पेस्ड रेपिटेशन क्या होता है? स्पेस्ड रेपिटेशन, इसमें भी कुछ स्ट्रेटजीज़ आपको अडॉप्ट करनी है। देखें, सबसे पहले आपने क्या करना है कि कोई भी आपके पास इंफॉर्मेशन है, कोशिश करें कि आपके पास कोई तीन पेजेस का एक क्वेश्चन है जो आपने याद करना है। सबसे पहले आप उसको ब्रेक इट डाउन कर लें, तोड़ें उसको। किस तरह तोड़ें कि फ़र्ज़ करें कि अगर वो बहुत कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन है ना तो उसको मैनेजेबल पार्ट्स में तोड़ लें। मतलब आप ऐसा करें हर पैराग्राफ को नंबर देना शुरू हो जाए। अच्छा, इस पैराग्राफ का एक नंबर, इसका दूसरा नंबर, तीसरा, चौथा, पाँचवा। तो आपने यह किया कि मैनेजेबल पार्ट्स में उसको ब्रेक कर लिया। इस तरह आपको याद करने में मज़ा आएगा। अच्छा, पहले ग्राफ, पहले, पहले पैराग्राफ में ये बात मैंने सीखी, दूसरे में ये सीखी, पाँचवें में क्या सीखी, छठे में क्या सीखी। तो ये भी एक ट्रिक होती है चीज़ याद करने के लिए। देन उसके बाद कोशिश करें कि सिंपल लैंग्वेज में याद किया करें ताकि आप कन्फ्यूजन कम हो। ठीक है, नहीं समझ आती है तो गूगल करें, चैट जीपीटी पे जाएं, लिखें भाई इसका क्या मीनिंग है, इसका क्या मीनिंग है, तो एक एक वर्ड समझ के याद करें। ठीक है, अच्छा, तो ये आपने काम करना है। इसके अलावा इंटरलीव्ड प्रैक्टिस, इंटरलीव प्रैक्टिस भी एक तरह की लर्निंग टेक्निक होती है। इसमें आप क्या करते हो कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स या टॉपिक्स को या स्किल्स को आप कंबाइन कर देते हो। ठीक है, जैसे फ़र्ज़ करें कि आप मैथ पढ़ना शुरू किए, अब मैथ में आप कहो कि भाई आज मैंने मैथ पढ़नी है तीन घंटे, मैथ में आप बैठे अलजबरा ही नहीं करते रहोगे, बल्कि आपने क्या करना है, अच्छा ऐसा करता हूँ आधे घंटे अलजबरा कर लेता हूँ, आधे घंटे ज्योमेट्री कर लेता हूँ, आधे घंटे मैं परसेंटेज निकाल लूँगा, ठीक है, या न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स कर लूँगा। ठीक है, तो ये वो चीज़ें हैं कि आपने कोई भी सब्जेक्ट उठाया है तो उसमें से भी आपने पार्टीशंस निकालनी है, मतलब आप उसको उसमें डिफरेंट पार्ट्स निकाल दें। अच्छा ये सब्जेक्ट है, इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें सीखें, एक ही चीज़ में आप फेडअप हो जाएंगे। यही वजह है कि अगर हम लोग एक ही चीज़ करते रहते हैं तो थोड़ी देर बाद हमें नींद आना शुरू हो जाती है, क्योंकि हमारे दिमाग को मज़ा नहीं आ रहा होता। सो दैट्स वाई ये भी एक टेक्निक है, इसको भी अडॉप्ट करें। चंकिंग, चंकिंग का मतलब ये होता है कि छोटे छोटे चंक्स में याद करें चीज़ें। ठीक है, छोटे छोटे चंक्स में कैसे, पंद्रह मिनट पढ़ें, उसके पढ़ें, उसके बाद आप ऐसा करें कि पाँच मिनट रिलैक्स लें, दो तीन मिनट रिलैक्स लें, दिमाग को थोड़ा सुकून दें। ठीक है, उसके बाद फिर से पढ़ना शुरू कर दें। इसको कहते हैं चंक्स में याद करना। चीज़ें जो उनसे ना आपका दिमाग फ्रेश होता रहेगा और आप याद करते रहोगे। Teach someone else, very very important, very very important.
यहाँ पे मैं आपसे एक चीज़ शेयर करती हूँ। जब मैं बहुत छोटी होती थी ना, जब मुझे पढ़ना भी नहीं आता था शायद, ठीक है, उस वक़्त हमारी फैमिली में एक आंटी होती थी, ठीक है, उनका काम ये था कि उन्होंने, वो उस वक़्त पढ़ती होती थी, उनका काम ये था कि उन्होंने जब भी पढ़ना होता था ना मुझे आके कहती थी मुझसे सुनो। मैं कहती थी मुझे तो आता ही नहीं है, मतलब मुझे ये भी नहीं पता होता था कि वो क्या सुनाती हैं मुझे, बट वो कहती थी मुझसे सुन लो, ठीक है, या मुझसे समझ लो। वो मुझे पढ़ाने बैठ जाती थी एवं ही, हालांकि मैं बहुत छोटी थी और वो बहुत बड़ी थी, उनकी क्लास कुछ और थी और मैं शायद पत, पता, पता नहीं शायद पढ़ती भी ना हो तब। ये वो मुझे समझ नहीं आती थी ये क्या चीज़ है, लेकिन with the passage of time I realise ये वो चीज़ थी जो उनको बहुत अरसे तक चीज़ें याद रहने में मदद देती थी। तो आपने क्या करना है कि फ़र्ज़ करें कि आज आपने कोई भी टॉपिक याद किया तो अब बाद में क्या करें कि जब आपका फ्री टाइम होना तो किसी के साथ ना डिस्कस करना शुरू, अपनी अपनी मम्मा के साथ डिस्कस करें कि मम्मा पता है हमारे मुल्क में ना इतनी महंगाई हो रही है, उनको फैक्ट्स फिगर बताना शुरू हो जाए, ठीक है। अगर वो बिज़ी हैं तो आपके छोटे बहन भाई हैं उनसे आप लोग वो चीज़ें डिस्कस करना शुरू कर दें, ठीक है। या इसके अलावा अपने किसी छोटे बहन भाई को कहें भाई तुम भी CSS करो, तो जो याद करें उसको पढ़ाएं। जो आप पढ़ाने से सीखते हैं ना, ट्रस्ट मी, वो आप किसी चीज़ से नहीं सीख सकते। जब अपने मुंह से वो चीज़ें आप बोलेंगे ना, वो आपकी मेमोरी में सेव होती जाएगी, क्योंकि आपके कान भी वो चीज़ें सुन रहे हैं। क्लियर? इसके अलावा गेट इनफ स्लीप। सोने की बात कहाँ से आ गई है भाई? जब तक देखें CSS के एग्ज़ाम्स में क्या होता है कि सुबह भी पेपर, शाम को भी पेपर, जाकर दो पेपरों की तैयारी करनी होती है और ऐसा लग रहा होता है कि बस हम लोग अब मरने के तकरीबन करीब करीब हैं। क्यों? क्योंकि नींद पूरी नहीं हो रही थी, शायद दो घंटे ही हम लोग सो, सोते थे जब ऐसा सब कुछ होता था। इवन कि एवेल्यूएशन के टाइम पीरियड में भी आपकी नींद नहीं पूरी हो पाती है। तो I could say at least papers में प्रॉपरली सोएं, रेगुलरली। अभी नॉर्मल आपकी रूटीन है, प्रॉपर सोएं, सात घंटे लाजमी सोएं, ठीक है। ऐसा ना करें कि रात को बारह एक बजे तक पढ़ रहे हों। मैं आपको लिख के दे देती हूँ, जो बच्चे रात को बारह एक बजे तक पढ़ते हैं ना, वो रात को पढ़ के तो सोते हैं, बट उतना उनको अच्छा याद नहीं होता जितना वो अर्ली मॉर्निंग उठकर अगर याद करें तो वो ज़्यादा बेहतर उनको याद होता है। तो प्रॉपर अपनी स्लीप भी लें। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि अगले दिन आप बारह बजे उठ रहे हैं, ये भी चीज़ गलत है। हेल्दी लाइफस्टाइल आपका होना चाहिए, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, स्ट्रेस मैनेज करना आना चाहिए आपको। फिर से बोल रही हूँ, स्ट्रेस मैनेज करना आना चाहिए आपको, बिकॉज़ ज़िंदगी एक टेस्ट है और स्ट्रेसेस आते रहेंगे। एनएक्सडी में नहीं जाना, डिप्रेस नहीं होना, पढ़ाई को एज अ डिप्रेसेंट नहीं लेना, बल्कि रिलैक्स होकर पढ़ें। एक ही दफ़ा ज़िंदगी में नहीं है, बिल्कुल उसको पढ़ाई के इर्द गिर्द रोल करके नहीं करनी और ना ही फ्री बैठ बैठ के अपनी ज़िंदगी ऐसे उड़ा दो। तो मॉडरेट रहें और स्ट्रेस को मैनेज करना सीखें। If you have any question, do write your questions in the comment section below and hit the like and subscribe button if you haven't yet. मिलते हैं जी नेक्स्ट हॉट इशू के साथ। अंटिल देन मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। स्टे ट्यून्ड एंड अल्लाह हाफिज़।